दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल एलेक्जेंडर बैल्विस को और दबाईए इस घंटे को ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो देख सकें वह भी बिल्कुल फुरी में हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से स्वागत आपका मेरे हिंदी यूडू चैनल जिसका नाम है एलेक्जेंडर बैल्विस दोस्तों सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट क करिये दोस्तों आज मैं जिस टॉपिक के ओपर बात करने वाला हूं उस टॉपिक का नाम है हाटो हैक वाइफाइब यानि कि किसी भी वाइफाइब नेडवर को कैसे हैक करें और उसका पासवेड कैसे ब्रोक करें ताकि हम उसको एजली कर पहें दोस्तों यह ट्रिक बहुत जिससे कि आप सु दोस्तों आईए स्टार्ट करते हैं वाइफाई हैक करना दोस्तों सबसे पहले आप अपना जो वाइफाई का सैटिंग्स है उसको उपन कर लीजिए और मैंने सैटिंग्स उपन कर लिया आगे दिखते हैं क्या करना है यह जो वाइफाई है इसको deux बार अॉन करना है और एक बाह्त आव बार जाना है अब हमें एड़न सैटिंग्स में जाना है और इस सैटिंग्स को बंद करना है दुवारा अब जैसा कि दोस्तों आपने सैटिंग्स खोल लिए हैं अब आप देख पारें जैसे कि में पास दो वाई-फै नेट्वरक्स अबलेबल हैं तो हमाई पास जो वाई-फै नेट्वरक्स नोट कनेक्टेड है उसको सिलेक्ट करेंगे और उसको फॉर्वेट कर देंगे ऐसा करने के बाद आपके पास एक वाई-फै बचेगा और फेसे आपको अपना जो सैटिंग्स है उसको एक बार स्विच ओफ करना है और आपको दुबारा वाई-टवरक्स मिल जाएगा इसके बाद दोस्तों आपको जो कन्फिग्रिशन सैटिंग्स डालनी है वो आपको मैं बता दे रहा हूँ उसके लिए आपको क्या करना है कि दोस्तों जैसे हम आपके बजया कि यह सेट्टिंग ईजलिए अपलेबल ऐब है तो आपको सबसे पहले वाइफाइ सैटिंस में जाना है और पिर आ कजिसद वाइफाइ से आपको कनेट कर आना है उसको सिलेक्ट करने फ्रेंड्स जैसा कि आपको मैंने बताया कि किस तरह आपको सैटिंग्स ऐपन करना है अपने वाइफाइ की आगे देखते हुआ हैं आगे क्या करनेаете आपने अपने कभी सोच्ट है कि यह होती कैसे है अगर सोच्थ है तब भी मैं बता देता हूँ आपको और नहीं है तब भी मैं आपको बताऊंगा कि होती है दोस्तो जो hackers होते हैं यह anonymous hackers होते हैं और यह हमारी दुनिया को एक तरह से safe भी रखते हैं और जो भी friends अब आप जानी गए होंगे कि hacking होती है दोस्तो अब मैं आपको hacking के types के बार ही बताता हूँ दोस्तो hackers जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं एक होता है black hack hacker और एक होता है white hat hacker so दोस्तो जो white hat hacker होता है वो किसी भी hacking को करने से पहले एक authorization ले लेता है मानिता प्राप्ट कर लेता है और यूजर जिसका data उड़ाना चाता है या फिर hack करना चाता है उसकी जो main organization है जिसका वो एक पार्ट है उससे वो permission ले लेता है hacking की और हमारे जो different cases होते हैं solve करने के लिए उनको यह बनाता है और जो black hat hacker होता है यह कभी भी किसी भी गलत काम को करने से पहले कभी भी कुछ भी नहीं पूछता किसी भी organization से उसका काम होता है बस लोगों का data उडाना और अपने फायदे के लिए use करना तो दोस्तों अगर आपको hacking सीखनी ही है या hacking करनी ही है तो आप white hacking करिये क्योंकि जो black hat hacking होती है वो एक तरह से illegal होती है और मैं आपको suggest करूंगा कि आपको black hat hacking नहीं करनी चाहिए क्योंकि अगर आपने white hacking की तो आपको अच्छे से अच्छी कंपनी में placement मिल सकती है लेकिन अगर आपने black hat hacking की तो आप सीधा जेल की अंदर दिखेंगे जो कि आप बिल्कुल भी नहीं चाहते होंगे और आपके माभाब भी आपका आपको कभी देखना नहीं चाहते होंगे जेल के अंदर सो दोस्तों आपने आज की जो वीडियो थे उससे क्या सीखा आईए मैं समराइज करता हूँ पहले तो मैंने आपको सिखाया वाई-फाई को कैसे है करना दूसरा मैंने आपको बताया white hat hacking and black hat hacking दोस्तों अब मैं एम कर रहा हूँ 10 likes का सो चालू हो जाईए हाँ हाँ हुआ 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 हुआ